हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. और दोस्तों यहाँ पे जो आप एक एम्पलीफायर देख सकते हो, ये सिर्फ देखने में छोटा है लेकिन ये बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर है। तो यहाँ पे ये Wuzhi Audio का ये एम्पलीफायर है और जस्ट इसके नीचे आपको जो है इसका मॉडल नंबर देखने को मिल जाता है, जैसे जे के हंड्रेड टू एम। तो इस एम्पलीफायर को दोस्तों मैंने ऑनलाइन परचेस किया है। अगर आप इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। इसी टाइप में दोस्तों दो प्रकार के एम्पलीफायर आते हैं। तो एक हमारा हंड्रेड प्लस हंड्रेड वाट का होता है और एक हमारा फिफ्टी प्लस फिफ्टी वाट का होता है। तो उस दोनों में हम किस प्रकार से पहचानेंगे कि हंड्रेड वाट का कौन सा है और फिफ्टी वाट का कौन सा है। और जहाँ पे आपको सौ टू देखने को मिलेगा वो आपका जो है हंड्रेड प्लस हंड्रेड वाट का रहेगा, और जहाँ पे आपका फिफ्टी टू देखने को मिलेगा वो आपका जो है फिफ्टी प्लस फिफ्टी वाट का एम्पलीफायर रहेगा। हालांकि दोनों देखने में सेम लगता है, लेकिन आपको सिर्फ मॉडल नंबर देखने से ही पता चलेगा कि आपके पास जो एम्पलीफायर है वो कितना वाट का है। ये जो आप एम्पलीफायर परचेस करोगे तो ये आपका जो है असेंबल नहीं रहेगा, इसका जो केस है आपको सब अलग रहेगा, नॉब अलग रहेगा, ये ऑन ऑफ का जो नॉब है ये भी अलग रहेगा, आपको असेंबल करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने इसको ऑलरेडी असेंबल कर लिया है और इसका जितना भी डिटेल्स जो है इसके केस पे जो है लिखा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है एक स्विच मिल जाता है ऑन ऑफ का, उसके बाद यहाँ पे ऑक्स इनपुट का और यहाँ पे यूएसबी इन का। तो यहाँ पे जो यूएसबी का जो सॉकेट दिया गया है इसमें दो तीन तरह का खासियत है। एक तो आप नॉर्मली यूएसबी को इनपुट करके सॉन्ग प्ले कर सकते हो, और दूसरा एलसीडी टीवी हो या कंप्यूटर हो उसमें यूएसबी टू यूएसबी एक केबल आता है, तो एक को आप यहाँ पे लगाओगे और एक को जो है आप कंप्यूटर में या आप एलसीडी टीवी में लगाओगे तो वहाँ का जो साउंड है दोस्तों डाटा के जरिए इसमें इनपुट हो जाएगा और ये बिना ऑक्स का ये आपका जो है ऑडियो को प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो ये जो फंक्शन दिया गया दोस्तों इससे क्या होता है कि साउंड क्वालिटी जो है काफ़ी बढ़िया हो जाता है। और जस्ट इसके बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे लेफ्ट और राइट दो चैनल का ये एम्पलीफायर है और यहाँ पे ऑक्स आउट, जैसे यहाँ पे ब्लूटूथ भी इसमें है तो ब्लूटूथ का जो वर्जन है दोस्तों 5.0 है। तो यहाँ पे जो इनपुट होगा यूएसबी से या ब्लूटूथ से, जो भी रिसीवर इसमें इनपुट हो रहा हो ये यहाँ से आउटपुट करेगा। इस ऑप्शन से दोस्तों आप किसी और एम्पलीफायर को ऑडियो इनपुट दे सकते हो। और यहाँ पे पावर सप्लाई का दिया गया है। डीसी पाँच वोल्ट से लेकर चौबीस वोल्ट तक आप इसमें प्योर डीसी दे सकते हो। अगर एम्पियर की बात करें तो पाँच से दस एम्पियर अगर आप देते हो तो साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा आपको सुनने को मिलेगा। और दोस्तों, बहुत लोग को ये कंफ्यूज रहता है कि इतना छोटा एम्पलीफायर है लेकिन इतना पावरफुल कैसे हो सकता है। तो क्लास डी एम्पलीफायर में दोस्तों ऐसा पॉसिबल है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर ये हंड्रेड वाट प्लस हंड्रेड वाट का एम्पलीफायर है तो अगर हम इसमें 12 वोल्ट इनपुट दे या 5 वोल्ट इनपुट दे तो ये हमारा प्रॉपर 100 वाट ही आउटपुट करेगा। आप डिस्प्ले पर देख सकते हो, यहाँ पे एक चार्ट दिया गया है जिसमें लिखा हुआ है अगर 12 वोल्ट का सप्लाई इसमें देते हो तो आपको ये 8 ओम पे 20 वाट प्लस 20 वाट का आउटपुट देगा। अगर 4 ओम का स्पीकर लगाते हो तो 40 वाट प्लस 40 वाट ये आउटपुट करेगा। अगर आप 15 वोल्ट का सप्लाई देते हो तो 8 ओम पे 35 वाट प्लस 35 वाट का ये आउटपुट देगा। और 4 ओम का स्पीकर अगर आप लगाते हो तो 60 वाट प्लस 60 वाट का ये आउटपुट देगा। अगर 19 वोल्ट देते हो तो ये आपका जो है 8 ओम पे 60 वाट प्लस 60 वाट आउटपुट करेगा। 4 ओम पे आपका 80 वाट प्लस 80 वाट आउटपुट करेगा। अगर 24 वोल्ट इसमें यूज करते हो 8 ओम पे 70 वाट प्लस 70 वाट आउटपुट करेगा। अगर 4 ओम यूज करते हैं तो 100 वाट प्लस 100 वाट ये आपको आउटपुट करेगा। इस एम्पलीफायर में ओवर हीट प्रोटेक्शन है। अगर ये ज़्यादा हीट हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन मोड में चला जाएगा। ये जो एम्पलीफायर है इसका इंटरनल पार्ट की अगर बात करें तो आप डिस्प्ले पे देख सकते हो कि ये अंदर से कैसा दिखता है। ये हमारा 200 वाट का है, तो इसमें आपको दो आईसी देखने को मिलेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसी एम्पलीफायर में ठीक इसी प्रकार का दिखने वाला एक और एम्पलीफायर आता है जो कि सिर्फ 50 वाट प्लस 50 वाट आउटपुट करता है, उसमें सिंगल आईसी दिया जाता है। तो आइए हम इसमें स्पीकर कनेक्ट करते हैं और पावर सप्लाई देके इसका साउंड क्वालिटी चेक करते हैं कि किस प्रकार का इसका साउंड क्वालिटी है। तो आइए फटाफट से हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं और साउंड क्वालिटी चेक करते हैं। तो दोस्तों मैंने इस एम्पलीफायर में पावर सप्लाई और दो स्पीकर का मैंने कनेक्शन कर दिया है। और ये जो पावर सप्लाई दोस्तों मैं यूज कर रहा हूँ 24 वोल्ट 6 एम्पियर का ये पावर सप्लाई है। अगर आप इस पावर सप्लाई को लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इसको खरीद सकते हैं। तो आइए हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं और इसका साउंड क्वालिटी चेक करते हैं।
Bluetooth mode.
तो पावर सप्लाई देते ही ये ऑटोमेटिक जो है ब्लूटूथ मोड पे ये रहता है। अगर आप इसमें यूएसबी लगाते हो तो ये आपका यूएसबी काम करेगा और जैसे ही आप यूएसबी को हटा देते हो ये ऑटोमेटिक जो है ब्लूटूथ मोड पे चला जाएगा। और जैसे ही आप इसमें ऑक्स के लिए इन करते हो तो ये ऑटोमेटिक जो है आपका ऑक्स मोड पे चला जाता है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, जैसे हम इसमें ऑक्स पिन डालेंगे
A X mode.
ये ऑटोमेटिक जो है ऑक्स मोड पे चला जाता है। अगर आप ऑक्स इनपुट से भी ऑडियो देते हो तो आपका यहाँ से ऑक्स आउट देता है। चाहे आप कोई सा भी सिग्नल इसमें यूज कर रहे हो, चाहे आपका ब्लूटूथ हो, यूएसबी हो या ऑक्स हो, यहाँ से आउटपुट करेगा ही।
Bluetooth mode.
और जब इसमें आप यूएसबी और ऑक्स नहीं रहेगा तो ये ऑटोमेटिक ब्लूटूथ मोड पर रहेगा। और ये अभी मेरे मोबाइल से कनेक्टेड है, इसीलिए पेयर हो चुका है। और ये ऑन ऑफ का स्विच है, देखिए यहाँ पे ये बंद हो जाता है और जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ ये एलईडी यहाँ पे ग्लो करेगा।
Bluetooth mode.
ये ब्लूटूथ मोड पे है। और यहाँ पे दोस्तों आप एक बात का ध्यान रखिए, ये जो लेफ्ट और राइट का जो चैनल है स्पीकर का, यहाँ पे आप स्पीकर का जो माइनस प्लस होता है इसका ध्यान जरूर रखें। तो आइए अब मैं इसमें सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का जो साउंड क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे इतना देर यूज करने के बावजूद भी यहाँ पे जो हीट सिंक लगा हुआ है दोस्तों उतना खास हीट नहीं होता है जितना अगर चौवालीस चालीस रहता या कोई अदर क्लास ए बी का या ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर रहता तो काफ़ी हीट हो गया रहता। लेकिन यहाँ पे जो है जितना देर मैंने इसको बजाया और काफ़ी लाउड के साथ मैंने बजाया है, यहाँ पे इसमें हीटिंग का कोई इसमें दिक्कत नहीं है। वैसे भी क्लास टी का जो एम्पलीफायर है दोस्तों इसमें हीटिंग का प्रॉब्लम बहुत ही कम होता है। तो इसका जो साउंड क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छा है और इसका जो ब्लूटूथ का कनेक्टिविटी है दोस्तों काफ़ी फास्ट है क्योंकि इसमें वर्जन जो है 5.0 है। और यहाँ पे मैं एक बार आपको यूएसबी से चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे आप इसमें यूएसबी इन करते हो ये ऑटोमेटिक जो है आपका यूएसबी पे चला जाता है।
Music.
लेकिन इसमें आपको जो है किसी भी प्रकार का नहीं रिमोट मिलता है और ना ही बटन मिलता है जिससे आप सॉन्ग को प्ले, पाउस या नेक्स्ट बैक कर सकते हैं। इस प्रकार से यूएसबी काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि ये जो एम्पलीफायर है दोस्तों काफ़ी पावरफुल है। अगर आप इसमें जो है 24 वोल्ट का पावर सप्लाई अगर 6 एम्पियर से 10 एम्पियर के बीच में यूज करते हो तो इसका जो साउंड परफॉर्मेंस है दोस्तों काफ़ी अच्छा मिलता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इस एम्पलीफायर को आप घर पे यूज कर सकते हो। अगर आप एक छोटा सा और पावरफुल एम्पलीफायर यूज करना चाहते हो तो आप इस एम्पलीफायर को ले सकते हो। ये बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।